पंजाब नैसनल बैंक महागोटाले में जहां एक तरफ बैंक करमचारियों के मिली भगत की बात सामने आ रही है वहीं दूसरी तरफ आपको जानकर हैरानी होगी कि हर चार घंटे में एक बैंक करमचारी फरजी वाड़ा करने में सामिल होता है भारतियर इस दे बैंक ने ये चौकाने वाले आंकडे पेस किये हैं RBI के मुताबिक औस तन हर 4 घंटे में एक बैंक करमचारी फ्रॉड में सामिल होने को लेकर पकड़ा जाता है RBI डाटा के मुताबिक 1 जनवरी 2015 से लेकर 31 मार्च 2017 के बीच सरकारी बैंकों के 5200 करमचारीं के खिलाफ फ्रॉड में सामिल होने को लेकर बड़ी कारवाई की गई है फर्जी वाडे में सामिल होने वाले करमचारीं में से जहां कुछ लोगों पर जुर्माना लगाया गया है वहीं कुछ को सेवा से बर्खास्त कर दिया गया RBI के हवाले से बताया जा रहा है कि सबसे ज़्यादा करमचारी भारती स्टेट बैंक में पकड़े गए है रिपोर्ट्स के मताबिक भारती स्टेट बैंक के 1538 अधिकारीं के खिलाफ फ्रॉड करने को लेकर कार्रिवाईया हुई है इसके बाद दूसरे नंबर पर Overseas Bank और तीसरे नंबर पर Central Bank of India है Overseas Bank के 449 करमचारियों और Central Bank of India के 406 करमचारियों पर कार्रिवाई की गई है पंजाब National Bank की बात करें तो इस दोरान बैंक के 184 अधिकारी धोखा दड़ी करने की गतिविधियों में लिप्त पाए गए हालांकि RBI ने यह जानकारी नहीं दी है कि इन करमचारियों की वज़े से बैंकों को कितना नुकसान उठाना पड़ा है लेकिन कुल मामलों में से 2084 ऐसे मामले हैं जिन में आंदरूनी सूत्र सामिल थे और यह कुल फ्रॉड के आंकडों का 12 फीसदी बताया जा रहा है